Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज नवरात्रि के व्रत का दूसरा दिन है, तो आज आपकी डिनर की टेंशन ख़त्म कर देते हैं। आज हम बनाते हैं बढ़िया सा वेज पुलाव जो व्रत में खाया जाता है। बहुत ही इजी भी है बनाना और ना बहुत ही आसान भी है। तो चलिए बनाते हैं। इस
समा के चावल लिए हैं।
इसको ना दो से तीन पानी अच्छे से वॉश कर देंगे और बस इसे भीगने के लिए रख देंगे। आप ये बताइएगा, आपके यहाँ व्रत में खाया जाता है समा के चावल या नहीं? अगर खाया जाता है तो व्रत में बना के खा लीजिएगा, अदरवाइज़ आप इसको कभी भी बनाकर खा सकते हैं। बहुत ही बढ़िया लगती है और बहुत ही टेस्टी भी लगती है। तो जिसके लिए मैंने देसी घी में ना थोड़े से मखाने और मूंगफली को रोस्ट कर लेंगे। आप इन दोनों चीज़ों को ज़रूर डालिएगा, इससे ना इस वेज पुलाव में बहुत अच्छा क्रंच आता है और बहुत ही टेस्टी लगता है। उपवास में तो वैसे ही मखाने खाने से फाइबर बहुत होता है, इसमें कैल्शियम भी होता है, तो इसे ज़रूर ऐड करें।
अब थोड़ा सा घी और ऐड करेंगे, इसमें आलू को भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे, साथ ही इसमें गाजर को भी फ्राई कर लेंगे। आप चाहें तो पहले जीरे का तड़का लगाकर इसमें फ्राई कर सकते हैं, लेकिन मैंने ना थोड़ा सा आलू और गाजर थोड़ा सा कुक हो गया, हाफ कुक हुआ, तब इसमें मैंने जीरा मिलाया और उसके बाद मैंने इसमें हरी मिर्ची और अदरक को मिलाया है। जो मैं बाद में कर रही हूँ वो आप पहले भी करके कर सकते हैं, लेकिन आज मैंने इसको थोड़ा सा अलग फ्लेवर दिया है। तो बस इसमें हरी मिर्ची और अदरक मिला दीजिए। इसके साथ ही इसमें एक कटा हुआ टमाटर ऐड कर दीजिए। फ्रेंड्स, मैं आपको फिर से कह रही हूँ, अगर आप इसमें से कोई चीज़ नहीं खाते हैं आप उसे स्किप कर दीजिएगा। नम ऐड कर देंगे इसमें सेंधा नमक जो आप व्रत में खाते हैं। अगर आप नमक भी नहीं खाते हैं तो इसको भी मत ऐड कीजिएगा। अब मिला देंगे इसमें समा के चावल जो हमने सोख होने के लिए रखे थे। बस इसमें ना अच्छे से एक बार इसको मिक्स कर लेंगे सभी चीज़ों को। तब अब इसमें डाल देंगे हम जस्ट डबल इसके पानी। तो मेरे पास ने एक कप लिया था समा के चावल, तो मैं इसमें ढाई कप पानी डाल रही हूँ। ढाई कप से थोड़ा सा ज़्यादा कम ज़्यादा हो सकता है। तो बस मैंने इसे डाला। इसमें हरा धनिया मिलाइए, चेक कर लीजिएगा कि प्रॉपर कुक हुआ है या नहीं, और नींबू का जूस मिला दीजिएगा। ये बहुत ही बढ़िया भी है, बहुत ही आसान रेसिपी है, तो आप इस व्रत में ज़रूर बनाकर खाइएगा। इस तरीके से आप सच मानिए आपका पेट भर जाएगा पर मन नहीं भरेगा। अब इसमें फ्राई की हुई मूंगफलियाँ और मखाने, ये दोनों चीज़ें मिला दीजिए। अब इसके साथ ना चटनी भी बना लेते हैं, उसे ढक के रख दीजिए थोड़ी देर के लिए। अब इसमें धनिया और पुदीने की चटनी बनाएंगे। तो धनिया और पुदीना लिया है, अदरक और हरी मिर्ची और नींबू का जूस ऐड किया है। आप चाहें तो इसमें थोड़ा जीरा और दही डाल सकते हैं नींबू की जगह, अगर आप नींबू भी नहीं खाते हैं तो। वैसे नींबू तो खा सकते हैं ना, अगर खाते हैं या नहीं खाते हैं वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा।
तो इसमें नींबू डाल देंगे और इसकी चटनी बना लेंगे। फ्रेंड्स, इस चटनी को ना आप चाहें तो दही में मिलाकर इसका रायता भी बना सकते हैं। ये भी बहुत ही बढ़िया ऑप्शन भी है और बहुत ही अच्छी लगती है इसके साथ। फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी पसंद आ रही है, ये वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। और बस इसमें हम सर्व कर देंगे। खीरा है, साथ में छाछ है और चटनी और समा के चावल ज़रूर बनाए खाएँ।